नमस्कार आप देख रहे हैं वनीडे हिंदी मैं हूँ आकाश भारत बनाम श्रीलंका दूसरे टेस्ट मैच के पहले दिन में भारत को एक और सफलता मिल गई है भारतिय गेंदबाज रविंद जडेजा ने डिकवेला को क्याच आउट करवा दिया है इशान शर्मा से और अब श्रीलंका अपने पांच विकेट खो चुका है आपको बता दें कि पहले टॉस जीत कर आज श्रीलंका ने बल्ले बाजी करने का निर्ने लिया और एक के बाद एक उनके टॉप ओर्डर के सभी खिलाडी वापस पेविलियन को लोटते चले गए हैं और इनमें से सबसे ताजा बाले बाज जो इस समय ड्रेसिंग रूम में बैठे हैं वो है डिकवेला जिनको रविंद जडेजा ने अपनी गेंद पर इशान शर्मा से क्याच आउट करवाया टिकवेला ने एक गलत शॉट खेला वो मिड ओफ के उपर से बॉल को निकालना चाहते थे लेकिन वो बॉल को पढ़ ही नहीं पाए और बॉल जाकर उनके बल्ले के उपरी भाग से लगी और सीधा आसमान की तरफ बढ़ गए और इशान शर्मा जोकी मिड ओफ पर खड़े थे उन्होंने एक आसान सा कैच लिया और भारत को एक और सफलता मिल गई इस वीडियो में फिला लेता ही देश और दुनिया की बागी खबरों के लिए लॉग ओन कीजिए वनिडिय हिंदी डॉट कॉम पे और इस वीडियो को शेयर और ना भूलें साथ साथ वनिडिय चैनल को भी सब्सक्राइब करें